Hi everyone, welcome to abhimanu IAS. My name is Rohit Garcha and this series is called To The Point. एक ऐसी सीरीज जहाँ पे हम लोग Current Affairs को डिस्कस करते हैं बहुत प्रिसाइज तरीके से फॉर your prelims examination. और आज का जो हमारा टॉपिक है बहुत इंटरेस्टिंग सा टॉपिक है। अभी इन दिनों अगर आप शॉपिंग कर रहे हो पिछले कुछ सालों में तो आप प्रोबेबली अपना फ़ोन निकालते हैं और कुछ स्कैन करते हैं और आपकी जो पेमेंट है वो हो जाती है और आप सामान जो है वो लेके आ जाते हैं, राइट। इस केस के अंदर जो एक कॉन्सेप्ट है उसको बोलते हैं Online Payment Aggregators. वो एक यहाँ पे कॉन्सेप्ट जो है वो एक चीज़ जो है वो यहाँ पे यूज होती है। अब ये Online Payment Aggregators क्या होते हैं, है ना, how are they different from other forms of payment, है ना, और ये Online Payment Aggregators कितने टाइप के होते हैं, इनका क्या फ़ायदा है, है ना, तो ये सब चीज़ें हम देखते हैं। और इसका कॉन्टेक्स्ट भी है कि हम इसे क्यों डिस्कस कर रहे हैं। उसका कॉन्टेक्स्ट बहुत सिंपल है, that is अभी रिसेंटली Online Payment Aggregators जो है ना, आरबीआई ने इन प्रिंसिपल अप्रूवल दे दी है 32 फर्म्स को to operate as online payment aggregators. ठीक है, किस एक्ट के अंडर होता है ये? Under payments and settlement systems act 2007। अब देखिए यहीं पे आपको एक इंफॉर्मेशन तो यहीं आ गई है, this is something factual जो आपको याद रखना है। किस एक्ट के तहत होता है ये? Payment and settlement systems act 2007 के तहत होता है। और कौन मान्यता देता है इनको, कौन इन्हें अप्रूवल देता है? That is RBI, है ना। जस्ट फॉर your reference, जो ये जितने आपके जैसे गूगल पे है, है ना, और इसके साथ के और जितने भी ऐप्स हैं, basically these are your online payment aggregators. अगर बहुत ही आसान भाषा में आपको मैं वीडियो के स्टार्टिंग में ही बताना चाहूँ तो वो ये है, for example I am the merchant जो कोई सामान बेच रहा है, आप एक कस्टमर हो, तो आप जब पेमेंट करोगे तो वो डायरेक्टली मेरे पास ना आने की बजाय वो एक ऐसे जगह पे जाएगी जो कि एग्रीगेट कर रहा है मेरे बिहाफ पे पैसा, right. That can be Google Pay की ऐप होगी, जैसे आपने स्कैन किया और पैसे ट्रांसफर हो गए, मुझे बताया जाएगा कि हाँ ये मनी जो है एग्रीगेटर के पास रिसीव होगी, आपको सामान दे दिया जाए, है ना। और सेटलमेंट कैसे होती है वो बात की बात है। Why are we using Google Pay is because it is highly convenient. अगर मैं अपने लेवल पे हर एक दुकानदार कुछ ऐसा सिस्टम सेटअप सेटअप करना चाहे या बैंक्स के थ्रू सेटअप करना चाहे डायरेक्टली, तो it will not be cost effective. Small businesses can not do that, है ना। चलिए हम देखते हैं इसको आगे चल के कि और क्या है इस टॉपिक में। पहले डेफिनेशन देखते हैं। A payment aggregator is a और also known as merchant aggregator. तो अगर आपको एग्जाम में आता तो आपको इस नाम से भी ये देखने को मिल सकता है। Is a third party service provider. Third party का क्या मतलब हुआ? एक पार्टी यहाँ पे कौन है? मैं एज अ मर्चेंट, एक पार्टी आप as a customer, one two and third party the aggregator, है ना। तो वो थर्ड पार्टी है।
Is a third party service provider that allows merchant to accept payment from customers by integrating into their websites or apps. ठीक है, in other terms a payment aggregator bridges gap between merchants and acquirers, है ना। आप दोनों, मेरे और आपके बीच में जो गैप होगा, अगर मैं कुछ प्रोडक्ट बेच रहा हूँ या सर्विस बेच रहा हूँ, तो आपके मेरे बीच में जो पेमेंट का गैप है वो इसको फुलफिल करता है कि वहाँ पेमेंट और मेरा यहाँ पे है, तो इसके ब्रिज के थ्रू जो है ट्रांजैक्शन कंप्लीट हो जाएगी। By using a payment aggregator, businesses can avoid the need to set up and manage their own payment processing systems, which can be complex and expensive, है ना। बड़ी-बड़ी फर्म्स के अंदर या, अ, मीडियम फर्म्स के अंदर भी जो है आपको वो रखना, अकाउंटेंट का एक अलग से ऑफिस रखना पड़ता है कि यार चेक के थ्रू पेमेंट आएगी यहाँ पे, है ना, और उसको हमने वहाँ पे जमा कराना है, फिर हमने बुक्स मेंटेन करनी है, all that thing is gone, right. तो यहाँ पे क्या है कि आप ऑनलाइन एग्रीगेटर के थ्रू पेमेंट करोगे, वहाँ पे पेमेंट जा रही है, सब कुछ रिकॉर्ड भी हो रहा है और आपके बैंक के अंदर डायरेक्टली जो है आपकी सेटलमेंट भी हो रही है, है ना। कुछ उन्होंने एग्जांपल दिए हुए हैं, पेपाल, अमेजन पे, है ना, ये पेमेंट एग्रीगेटर कुछ एग्जांपल है। Under the payment aggregator model, merchants can process transaction through aggregators MID, merchant identification number, ठीक है। This means your business does not require a separate merchant account as the payment aggregator takes care of everything while levying a moderate fee. एक हल्की सी फी चार्ज करता है और आपको मर्चेंट अकाउंट खोलने की जरूरत नहीं होती है उसके बाद में, है ना। आपको एक सेपरेट अकाउंट खोलने की जरूरत नहीं है, वो आपके बिहाफ के ऊपर जो है पैसा कलेक्ट कर रहा है वहां पे, है ना। तो ये कहने का मतलब है इसका। दस the PA payment aggregator receives payments from customers on behalf of merchants, finally transfers the payment to the merchant in batches after a period of time. इस स्टेप को कहा जाता है सेटलमेंट, है ना। Uh, this the settlement may be standard, that is it requires T plus two to T plus four day, four days. T plus two का मतलब कि जिस दिन ट्रांजैक्शन हुई उससे दो दिन बाद आपके अकाउंट में, खाते में पैसा आ जाएगा। On the other hand the settlement can be instant, है ना, can be as fast as 15 minutes. जैसे, अ, यूपीआई का जो मर्चेंट, पेटीएम का जो एक मर्चेंट ऐप आता है, उसके अंदर आपके पास सेटलमेंट की जो, अ, ऑप्शन है, इट इज राइट there. तो आप उसको वैसे तो डिफाइन, स्टैंडर्ड भी डिफाइन कर सकते हो कि नेक्स्ट डे मॉर्निंग में 5 बजे होता है या जैसे मर्जी, आप वैसे उसके अंदर, अ, इमीडिएट भी जो है अपने बैंक के अंदर जो है सेटल कर सकते हो। चलिए आगे देखते हैं types, types of, uh, aggregators, online payment aggregators. Number 1 is bank payment aggregators, है ना। They involve high setup cost and are difficult to integrate. They lack many popular payment options along with detailed reporting features. Because of the high cost, bank payment aggregators are not suitable for small businesses and startups. मतलब कि बैंक की अपनी सर्विसेज होती हैं, है ना, तो बैंक वालों के थ्रू आप डायरेक्टली डील करने के बाद में वो कर लेते हो, बट वहां पे आपको लिमिट, लिमिटेड ऑप्शंस मिलते हैं and it is more costly, है ना। जैसे मान लो हमारा, मेरा जो खाता है एज मर्चेंट मेरा एक्स वाई जी बैंक के अंदर है, तो मैं एक्स वाई जी बैंक को बोलूँगा कि यार मेरे को ना कुछ सिस्टम प्रोवाइड करके दो, है ना, कि मेरे वेबसाइट के ऊपर ऑर्डर आ रहे हैं तो मेरे को सीधा अपने अकाउंट में पैसा चाहिए, तो कुछ बना के दो। तो ये सिस्टम कॉस्टली हो जाता है बहुत ज़्यादा, है ना। फॉर एग्जाम्पल जैसे सी सी एवेन्यू आपने देखा होगा, कई बार आप ऑनलाइन पेमेंट्स करते हो तो सी सी एवेन्यू जो है this is one of the bank payment aggregators. दूसरा है थर्ड पार्टी पेमेंट एग्रीगेटर्स, जिसकी हम अभी बात कर रहे थे। They offer innovative payment solution to business and have become more popular these days. Their user-friendly features include comprehensive dashboard, easy merchant onboarding and quick customer support, है ना। तो ये इनका फुल टाइम काम ही यही है कि इनको सिर्फ और सिर्फ गैप ही ब्रिज करना है। बैंक्स के पास बहुत सारे और बैंक का, बैंक का मेन अर्निंग मॉडल ये है ही नहीं, है ना। तो वहां पे उसके लिए ये एक इनपुट ज़्यादा देना पड़ेगा। ऑन the other, वहाँ पे इनोवेशन कम भी मिलेगी आपको। ऑन the other hand एक ऐसे payment aggregator, third party payment aggregators, for example Google Pay, PhonePe etcetera, तो ये वाले जो पेमेंट एग्रीगेटर्स हैं इनके पास इनोवेशन बहुत ज़्यादा मिलती है, है ना। There use और वो यूजर फ्रेंडली होते हैं। फॉर एग्जांपल गूगल, इन्होंने एग्जांपल दे दिया गूगल पे। चलिए let us सी कि और हमारे पास क्या क्या प्री के हिसाब से, है ना, क्या क्या इंपॉर्टेंट है। RBI criteria for approving an entity as payment aggregator. Under the payment aggregator framework only firms approved by RBI can acquire and offer payment services to merchants. ठीक है, तो मतलब आरबीआई के अप्रूवल के बिना कोई कर, नहीं कर सकता है, तो सिंपल सा है ये। A company applying for aggregator, ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है आपके प्री के लिए। A company applying for aggregator authorization must have a minimum worth of rupees 15 crore in the first year of application and at least 25 crore by the second year. ठीक है, तो इतना होना चाहिए इसकी वर्थ, मिनिमम नेटवर्थ 15 करोड़ की पहले साल में जब अप्लाई कर रहे हो तो उस साल साल में आपकी 15 करोड़ पर नेटवर्थ आनी चाहिए। It must be compliant with global payment security standards. ठीक है, चलिए अब Online Payment Aggregators और पेमेंट गेटवे के अंदर एक फर्क होता है, है ना। पेमेंट गेटवे क्या चीजें देखते हैं। A payment gateway is a software application, ठीक है जी, that connects an online store और merchant to payment processor allowing the merchant to accept payment from a customer. ठीक है, ये वही वाला काम जो आपको बोल रहा हूँ कि ये डायरेक्टली कस्टमर से मेरे अकाउंट में अगर उसी टाइम मैं चाह रहा हूँ तो ये सिर्फ पेमेंट गेटवे एक दरवाजा, गेटवे है ना, दरवाजे से जाने का रास्ता वो प्रोवाइड करता है मेरे खाते के अंदर डायरेक्टली, है ना। On the other hand aggregator अपने पास रखता है और मेरे से बाद में सेटल करता है, और ये बहुत इमीडिएट प्रोसेस होता है और वो बहुत सारे पेमेंट ऑप्शंस जो है प्रेजेंट करता है और गेटवे के अंदर थोड़ा लिमिटेड हो जाता है।
ये इंपॉर्टेंट नहीं है, थोड़ा सा मेन जो है पॉइंट, क्योंकि टाइम का थोड़ा सा इशू है, तो यहाँ देखते हैं हम। The key difference between a payment gateway and aggregator is that while a payment gateway only provides the technology, a payment aggregator would also receive payments from consumers on business merchants behalf and then settle the same in the, their account. Payment gateway सिर्फ और सिर्फ एक सॉफ्टवेयर है, एक ऐसी सर्विस है जो कि एनेबल करती है कि उस खाते से मेरे खाते में जो है वो पैसा आ जाए। ऑन द अदर हैंड जो पेमेंट एग्रीगेटर है ये पैसा अपने पास भी रखते हैं। तो कौन से एक्ट के तहत होता है हमने वो भी देख लिया है। So this was today's topic, and, uh, if you want to cover current affairs holistically, we have this course which is already going on. Please check it out, link is in the description. It is for both pre and mains, right? जो अभी हम बात कर रहे हैं To The Point, ये सिर्फ आपके प्रीलिम्स के Current Affairs के लिए, लेकिन इसके थ्रू आपका मेंस जो है वो भी पूरी तरह कवर हो जाता है। You get a 7 days free trial as well. Link is in the description. Uh, please check it out and thanks for watching. My name is Rohit Garcha and this is Abhimanyu IAS.